Gopal Negi blog में आप सभी लोगों का स्वागत है। तो गाइस बढ़ चुके हैं शाम के पाँच और आज पहाड़ों में मौसम की बात करें तो गाइस कल तो बहुत ज़्यादा बारिश हुई थी और आज सुबह से बारिश का मौसम बना हुआ है और दिन में गाइस थोड़ा बहुत धूप आ रही थी, जिसके वजह से थोड़ा मौसम सही हो चुका है क्योंकि कल तो बहुत ज़्यादा ठंडा हो रहा था तो आज थोड़ा ठंडा कम हो रहा है और अभी भी देख सकते हो बादल लगे हुए हैं। इधर के साइड अभी भी बारिश का मौसम, वैसे सुबह से तो बारिश का मौसम बना हुआ है, बारिश तो हुई नहीं और अभी भी बारिश का मौसम ऐसे बना हुआ है, ठीक हो रहा है। तो गाइस बारिश नहीं हो रही है क्योंकि दो तीन दिन से गाइस बहुत ज़्यादा पहाड़ों में बारिश हो रही थी। अभी तो इधर को देख सकते हो, अभी दोबारा से बारिश का मौसम बन चुका है फ़िलहाल। तो गाइस फ़िलहाल हमारे जो बैगन हो रहे हैं मतलब बारिश की वजह से थोड़ा और भी बड़े हो चुके हैं। तो आज रात की सब्ज़ी हम बैगन की सब्ज़ी बनाएंगे, तो इसलिए हमारे तो गाइस हमारे तीन चार बैगन के पेड़ हैं तो उनमें से अभी तोड़ते हैं रात की सब्ज़ी के लिए बैगन, फिर रात को सब्ज़ी बनाएंगे बैगन की। इसलिए अभी आपको दिखाते हैं कितने बैगन हमारे हो रखे हैं तीन चार पेड़ों में। तो आप तो बहुत कम मतलब बैगन का सीज़न अब चले चुका जा चुका है गाइस, इसलिए बहुत कम बैगन हो रखे हैं, मतलब एक दो सब्जी हो रखी है बैगन। तो फिलहाल तोड़ते हैं बैगन और उसके बाद दिखाते हैं कितने बैगन अभी मैंने तोड़े हैं पेड़ों से। तो गाइस फाइनली यहाँ पे इतने बैगन तोड़ दिए हैं, देख सकते हो आज रात की सब्जी के लिए, और थोड़ा बहुत ख़राब भी हो रहे हैं, तो इन पे कीड़े भी लग रहे हैं और ये तो पत्ता है तो इस पर कीड़े भी हो जाते हैं, मतलब चौमास पे बैगन पे कीड़े लग जाते हैं। तो अभी इतने ही बैगन हो रखे देख सकते हो। तो आज रात हम बनाएंगे बैगन की सब्ज़ी, तो इस प्रकार से होते हैं। आजकल तो थोड़ा ठीक हो चुके हैं क्योंकि आजकल बारिश हो रही है गाइस। तो गाइस फाइनली बैगन तोड़ दिए हैं, तो आज शाम को हम बनाएंगे बैगन की सब्ज़ी। तो गाइस अभी मैं जा रहा हूँ घूमने के लिए, तो अभी मौसम भी सही हो चुका है और धूप भी नहीं लग रही और अभी भी ठंडा मौसम हो चुका है। और इधर को देख सकते हो मौसम सही हो चुका है पूरी तरह से। तो अभी हम जा रहे हैं गाइस घूमने के लिए और अभी मैं चल रहा हूँ गाँव में घूमने के लिए, तो चलते हैं आप गाँव में। तो गाइस इधर को देख सकते हो अभी भी थोड़ा बहुत बादल लगे हुए हैं और अभी थोड़ा बहुत धूप भी आ रही है। इस प्रकार से मौसम हो रखा है पहाड़ों का, बहुत ही शानदार और बहुत ही खूबसूरत व्यू के साथ। तो गाइस फाइनली हम आ चुके हैं घूमने के लिए और अभी तो मैं अकेला आया था पीपल के पेड़ तक, क्योंकि बॉबी, भासु और कानू पहले आ चुके थे, क्योंकि आज मुझको गाइस मुझे लेट हो गई थी आने के लिए। तो फिलहाल अभी हम जा रहे हैं घूमने के लिए ऐसे ही। और आजकल रोडों में जो सफाई कर दी गई है, देख सकते हो जो झाड़ियाँ हो रही थी रोड के किनारे, जैसे गाड़ियों पे लग रही थी झाड़ियाँ, तो इसीलिए वहाँ पे आजकल रोड पूरी यहाँ तक सफाई कर दी है रोडों की। तो अभी अच्छा लग रहा है क्योंकि रात को जब यहाँ से गाड़ी गुजरती है तो जानवरों का खतरा ज़्यादा रहता है, तो इसलिए दूर दूर तो यहाँ तक देख सकते हो जो घास हो रही थी और भी झाड़ियाँ हो रही थी कुरी की, तो सफाई कर दी गई है, जिससे थोड़ा अच्छा भी दिख रहा है। देख सकते हो रोड यहाँ से अच्छी दिख रही है। तो फिलहाल अभी हम ऐसे ही घूम रहे हैं।
तो गाइस फिलहाल आ चुके हैं घूम कर और अभी हम पहुंच चुके हैं बॉबी लोगों के घर और आज बॉबी की मम्मी एक स्पेशल चीज़ बना रही है। तो अभी आपको, आपने पिज़्ज़ा खाया होगा, बर्गर खाया होगा, तो आज एक पहाड़ी पिज़्ज़ा कह सकते हो इसे, जो मक्के से बनता है, मक्के के पराठे। गाइस आपने पनीर के अलग अलग प्रकार के पराठे खाए होंगे, तो आज आपको दिखाते हैं मक्के के पराठे किस प्रकार से बनते हैं और किस प्रकार से उसकी बॉबी की मम्मी उन्हें बनाती है। तो गाइस मक्के को जो थोड़ा मक्के सही होते हैं तो उनको पीसने के बाद इस प्रकार से बन जाता है, देख सकते हो। और इसमें थोड़ा इसमें मसाले मिक्स कर दिए हैं और थोड़ा बहुत इसमें आटा मिक्स करना पड़ता है और इसे पहाड़ में चिड़ड़ कहते हैं। तो मक्के के चिड़ा और इसे वैसे हिंदी में इसे गाइस पराठे कहते हैं। तो मक्के के पराठे तो इस प्रकार से होता है पीले, और ये देख सकते हो अभी इसकी बॉबी की मम्मी बना रही है और इस प्रकार से होते हैं और मसाले इसमें मिक्स कर दिए हैं। तो इसको आप जिस प्रकार से पराठे बनाए जाते हैं उसी प्रकार से इसको बनाए जाते हैं। और इसको यहाँ पे इन्होंने रख भी दिया है सामान, तो इससे बनाए जाएंगे आज पराठे। तो आपको दिखाते हैं। तो गाइस फाइनली आ चुके हैं घूम कर और इसी ब्लॉग को करते हैं यहीं पर एंड। फिर मिलेंगे अगले ब्लॉग में, तब तक के लिए बाय।